हाई गाईज वेलकम टू माई योटूब चैनल किरन की दुनिया में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज मैं बनाने जा रही हूँ आप लोगों के लिए एक स्पिसल प्राठा जो मैं बनाऊंगी इस बची हुई दाल का तो चलिए फिर इस दाल को इसमें हम एड कर देते ह और यह देखिए हरी मिर्च और प्याज को मैंने बारिक-बारिक काट लिया है इसे देखिए काफी बारिक काटना है अब इसमें डाल देना है स्वाद अनुसान नमक वन टीस्पून अजवाइल हाफ टीव स्पून डालेंगे इसमें हल्दी पाउडर थोड़ा सा डाल दें यह देखिए हाफ टीस्पून धनिया पाउडर बचावी लेंगे इसमें अब इसे हम अच्छे से मिला लेंगे से लिक्स कर लेंगे अगर आपके पास और भी सबजी अगर आपको डालना है तो आप डालिए नहीं तो कोई जरूरत नहीं है बस हमें यहीं डालना है और इसे अच्छे से गूत लेंगे तब तक गूतेंगे जब तक हमें पानी की जरूरत न हो नहीं तो हम जो डाल एड़ किये हैं इसी में हिए हमें हमको गूत लेना है तो चलिए इसे गूत कर रेड़ी करती हूं तो ये देखिए friends हमारा आटा गूत कर ready हो गया है इसे गूत कर रख दिया अब इसे हमें अच्छे से धख देंगे जिससे आटा बढ़या set हो जाए ये देखिए friends हमारा आटा set हो गया है दस से पंदरा मिनट के लिए मैंने इसे रख दिया था चलिए अब इसका हम बनाते हैं प्राठा और ये देखिए ये मैंने लिया है घर का तेल जो अचार का तेल बचा हुआ था उसको मैं यूज करूंगी आज घर के जो समान बचे हुए हैं उनका मैं प्राठा बना रही हूँ तो चलिए फिर रेडी करते हैं ये देखिए मैंने इतनी बड़ी लोई लिया है और अब इसका बनाऊंगी ये देखिए फ्रेंट्स आप गोल गोल रोटी की तरह भी बना सकते हैं इसे और आप कोई अकार भी दे सकते हैं तो ये देखिए ये देखिए तावा गरम हो गया है इसमें मैं प्राठा डाल दे रही हूँ एक तरफ हो गया है इसे पलट देंगे लाल चिट्टी आने तक हमें गैस पे रखना है तावे पे अब एक तरफ हम तेल लगा देंगे तो ये फ्रेंड्स आप बनाईए और खाईए इंज्वाइ करिए काफी अच्छा प्राठा लगता है एक बार जरूर ट्राई करिएगा दूसरी तरफ भी देख लेते हैं और प्राठा देखिए इधर भी लाल चिट्टी आ गई है तो हम इस पे तेल लगा देंगे आप ज्यादा तेल बद लगाईए जैसे आपका मन करें पहली बात तो आप वैसे लगाईए और ज्यादा तेल इसमें जरूरत नहीं है अगर आप डाइटिंग करते हैं तो आप सिंपल ही बना सकते हैं तो ये देखे फ्रेंड्स दोनों तरफ अच्छे से से शेख लेंगे और देखे कितना अच्छा प्राठा से गया है गैस की फ्लेम को मेडियम रखेंगे अब इसे प्लेट में निकाल लेती हूँ ये देखे कितना अच्छा कुरकुरा बना है तो आप डाल को फेक ये नहीं और अच्छे से प्राठा बना कर इसे यूज कर सकते हैं डाल को और अ अब ऐसे सारे प्राठे हम सेख लेंगे प्राठे को पलट दिया इधर सेख लेती हूं दूस्ती तरफ और इधर मैं तेल लगा देती हूं देखिए फ्रेंड्स कम तेल में कितना अच्छा स्वाधिष्ट नास्ता बनकर रेडी हो रहा है न तो प्लीज बनाईए खाईए और मेरी वीडियो को लाइक सब्सक्राइब सेर जरूर करिएगा और यह देखिए दूस्ती तरफ भी हम सेख लेते हैं और तेल लगा देते हैं यह देखिए फ्रेंड्स यह भी बनकर रेडी हो गया इसी प्लेट में निकाल लेती हूँ अब मैं बनाऊंगी बच्चों के लिए तीकोना पराथा घर के बच्चे काफी पसंद करते हैं तो यह देखिए तीकोना पराथा बना लिया यह देखिए फ्रेंड्स यह भी बनकर कर रेडी हो गया है और दोनों तरफ हमें अच्छे से सीख लेना है लाल चिट्टी आने तक इसको भी उतार लेते हैं तो यह देखिए फ्रेंड्स आपका बढ़्या प्राठा बनकर रेडी हो गया है तो आप अच्छे से इंज्वाइ करिए और देखिए गदाल हमारी बज गई हमने प्राठा बना लिया तो आप ऐसे कोई भी डिस्ट बना कर रेडी कर सकते हैं यह देखिए तो फिर मिलते हैं फ्रेंड्स अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई टेक केर थैंक्यू for watching my video